आप सभी लोग जानते होंगे कि आपके इस तरह के क्वेश्चंस पुरस्कारों से भी आपके प्रीलिम्स में भी आते रहते हैं, और अगर आप लोग देखते हैं कि वनडे एग्जाम में भी डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं कई बार आपके, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि अभी 67वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा हुई है, तो इनमें देख लेते हैं कौन-कौन से पॉइंट आपको याद रखना है और एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं, जिससे क्या रहेगा कि आपके अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आप लोग आराम से उन्हें सॉल्व करने की स्थिति में पहुंच जाएंगे। तो आपने देखा होगा कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के निर्णायक मंडल ने हाल ही में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा की है और ये पुरस्कार विभिन्न श्रेणियों में प्रदान किए गए हैं। कौन-कौन सी है? तो आप देखेंगे गैर फीचर फिल्म श्रेणी में एन इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग और ड्रीम ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है। गैर फीचर्स फिल्म श्रेणी में किसे मिला है? एन इंजीनियर ड्रीम ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे फीचर्स फिल्म की श्रेणी में ये आप देखेंगे मरक्कर अराबिक बिक दलिंते सिंहम फीचर फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित किया गया है। यहाँ गैर फीचर है, ये फीचर है, ये आप लोगों को याद रखना होगा, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे इसमें कि अगर आपसे पूछे कि सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का पुरस्कार किसने प्राप्त किया है, तो यह है कस्तूरी, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का पुरस्कार किसने प्राप्त किया है, तो कस्तूरी। फिर आप देखेंगे अगर आपसे पूछे कि सर्वश्रेष्ठ आर्ट एवं कल्चर फिल्म का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है, तो यह है श्री क्षेत्र रू सहिष्णुता को सर्वश्रेष्ठ आर्ट एंड कल्चर फिल्म पुरस्कार प्रदान किया गया है, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि फिल्मों के लिए सबसे ज्यादा अनुकूल राज्य का पुरस्कार किसे मिला है, तो यह है आपका सिक्किम। और आप लोगों को दिखा देता हूं कि सिक्किम आखिर हमारे map में है कहां, क्योंकि आपके कई बार डायरेक्ट सिक्किम से भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो ये आप लोग देखेंगे, ये है हमारा प्यारा राज्य सिक्किम, दिख रहा है आपको, ये है सिक्किम। यहाँ आप देखेंगे भूटान से भी इसकी सीमा लगती है, ऊपर चाइना से भी इसकी सीमा लगती है, नेपाल से भी इसकी सीमा लगती है। इसकी राजधानी गंगटोक है। और आप लोगों को मालूम होगा कि ये 1945 में राज्य बना था। इसका गठन 10 अप्रैल उन्नीस सौ, 1975 को बना था, ठीक है, इसका गठन। और यहाँ अगर विधानसभा सीटों की बात करें तो छोटा सा राज्य है, 32 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीट एक देखने को मिलेगी, लोकसभा सीट आपको एक देखने को मिलेगी, ठीक है, इसके बारे में याद रखिए। और राज्यों की सीमा की बात करें तो केवल पश्चिम बंगाल की सीमा इससे लगती है, ठीक है, आप लोग देख भी रहे होंगे यहाँ map में। तो क्या किया करिएगा कि इस तरह के जो भी राज्य हैं, किन राज्यों की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है किन देशों से, ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। आप लोग देखते हैं कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि सबसे ज्यादा किस राज्य की सीमा लगती है अन्य राज्यों से, तो आप देखते हैं उत्तर प्रदेश, 8 राज्य प्लस दिल्ली से इसकी सीमा लगती है। आप लोगों ने में देखा होगा कि पूछ लेता है कि मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, तो यहाँ आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से लग रही है, यहाँ राजस्थान से भी, गुजरात से भी, नीचे महाराष्ट्र हो गया और ये छत्तीसगढ़ हो गया, यानी कि पांच राज्यों से लगती है। और इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, मैं बार बार बोल रहा हूं, तो आप लोग जरूर याद रख लीजिएगा। आगे बात करते हैं कि हम लोग इसमें मलयालम फिल्म की अगर बात करें हम लोग तो जल्लीकट्टू के लिए गिरीश गंगाधरन को बेस्ट सिने सिनेमेटोग्राफी का पुरस्कार दिया गया है। किसे? जल्लीकट्टू फिल्म को। फिर आप देखेंगे अगर पूछे आपसे कि बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार किसे दिया गया है, तो ये मराठी फिल्म बारदो में रान पतोला गाने के लिए सावनी सावनी रविंदन को बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार दिया गया है। अगर आपसे पूछे कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है, तो मनोज बाजपेयी और धनुष को संयुक्त रूप से इन दोनों लोगों को दिया गया है। अगर आपसे पूछे कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला है, तो कंगना रनौत को मिला है। आप लोग जानते भी होंगे इनके बारे में। अगर आपसे पूछे कि बेस्ट सहायक अभिनेत्री कौन है, तो इसमें आप देखेंगे पल्लवी जोशी को द ताशकंद फाइल्स हिंदी के लिए मिला है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे बेस्ट सहायक अभिनेता की अगर आपसे बात की जाए तो इसमें देखेंगे आप लोग विजय सेतुपति को सुपर डी सुपर डीलक्स तमिल के लिए दिया गया है। अगर श्रेष्ठ निर्देशक अगर आप क्वेश्चन आता है तो इसमें संजय पूरन सिंह को चौहान को बहत्तर हुरे हिंदी के लिए चुना गया है। अगर आपसे पूछे कि श्रेष्ठ बाल कलाकार, तो इसमें आपको याद रखना होगा नागा विशाल को कैडी तमिल के लिए चुना गया है। अगर आपसे पूछे कि सामाजिक मुद्दों पर आधारित श्रेष्ठ फिल्म कौन सी है, तो यह है आनंदी गोपाल, मराठी फिल्म है, ठीक है। अगर ये भी आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि श्रेष्ठ हिंदी फिल्म छिछोरे, छिछोरे, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जा सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि श्रेष्ठ तेलुगु फिल्म, तो जर्सी आप लोगों को याद रखना होगा। और श्रेष्ठ मलयालम फिल्म की अगर आपसे बात की जाए तो कल्ला नोटम। श्रेष्ठ तमिल फिल्म की बात करें तो असुरन, ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। अगर आपसे श्रेष्ठ काशी फिल्म की बात करें तो आयु दुहे, ठीक है। श्रेष्ठ छत्तीसगढ़ गढ़ी फिल्म की बात करें तो भूलन दे माजे। इस तरह के क्वेश्चंस आपके जिस भी आप राज्य से हैं उसमें जरूर पूछा जा सकता है। पूछ लेगा छत्तीसगढ़ PCS में या और भी एग्जाम में कि श्रेष्ठ छत्तीसगढ़ी फिल्म किसे चुना गया था, तो याद रखना है भूलन दे माजे। अगर आपसे पूछे कि श्रेष्ठ हरियाणवी फिल्म, तो छोरियां छोरों से कम नहीं होती हैं, इसे मिला है। श्रेष्ठ तुलु फिल्म किसे चुना गया है? पिंगरा। और श्रेष्ठ पंजाबी फिल्म रब्दा रेडियो टू, ठीक है। श्रेष्ठ मराठी फिल्म की अगर बात की जाए तो बरदो। तो ये सभी आप लोग पॉइंट याद रख सकते हैं, ठीक है।
अगर आपसे पूछे कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के बारे में अगर पॉइंट आता है कुछ, तो आप लोगों को याद रखना होगा कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का आयोजन भारत सरकार के फिल्म उत्सव निदेशालय के द्वारा प्रतिवर्ष किया जाता है और इन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। उन्नीस सौ, माफ करिए, उन्नीस सौ चौवन में, ना कि चौरानवे में, ठीक है, चौवन, चौवन, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन। और फिल्म उत्सव निदेशालय भारत सरकार के किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो आपको याद रखना होगा सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो इन्हीं में से आपका क्वेश्चन अगर आता है तो आप लोग आराम से कवर कर लेंगे। इन्हीं पॉइंटों को आप लोग याद रख लीजिएगा, ठीक है।